Hello friend, welcome to online free study. तो फ्रेंड्स, वीडियो हम देखने वाले हैं SSC MTS के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम में बहुत बार आते हैं। ओके, और ये क्वेश्चन जो है आपके लिए बता दूं कि ये क्वेश्चन जो है एग्ज़ाम में पिछले दस सालों से रिपीटेड हो रहे हैं। कुछ क्वेश्चन तो ऐसे हैं कि जो आपको मतलब याद ही हो जाते हैं। ओके, ऐसे भी क्वेश्चन हैं। ओके, लेकिन कई ऐसे क्वेश्चन भी हैं जो एग्ज़ाम में आते हैं और आप उसको नहीं पढ़ पाते, लेकिन बहुत बार एग्ज़ाम में वो क्वेश्चन पूछे गए हैं, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे वीडियो को। और एक और चीज़ बता दूं मैं आप लोगों के लिए कि भैया क्वेश्चंस जो हैं मैं रियल क्वेश्चन भी लेके आऊँगा आप लोगों के लिए, लेकिन रियल जो क्वेश्चन होंगे उनको क्वेश्चंस को थोड़ा सा मॉडिफाई कर कर उनके टॉपिक को हम करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करेंगे वीडियो को। विज्ञान की वह शाखा जिसमें अनुवांशिकी अभियांत्रिकी के द्वारा मानव प्रजाति में सुधार लाया जाता है उसे हम क्या कहते हैं? कमेंट करेंगे। चलिए सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए हैं, आंसर कमेंट करेंगे क्या आने वाला है। सारे क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं। तो इस आ, इस जो है इस अध्ययन को आप क्या कहेंगे? तो ये से कहेंगे यूजेनिक्स। क्या बोलेंगे? यूजेनिक्स। ओके, अगला क्वेश्चन है वृद्धावस्था एवं काल प्रवाहन के विषय में ज्ञान प्राप्त करने की विधि को क्या कहते हैं? इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं जेरेंटोलॉजी। क्या बोलते हैं? जेरेंटोलॉजी। ओके, कीट संवर्धन क्या है? कमेंट करेंगे। Option A B C D में से आंसर देना है। मैं क्वेश्चन के ऑप्शन नहीं पढ़ने वाला हूँ, आप लोगों को आंसर कमेंट करना है। ओके, तो यहाँ पर आंसर आएगा कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान जो है कीट संवर्धन कहलाता है। ओके, आसपास के वातावरण में पशुओं और पौधे, प्राणी और पादप से संपादप के संबंध के अध्ययन को क्या कहते हैं? बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, कई बार आया है। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा उसको कहते हैं पारिस्थितिकी तंत्र, यानी इकोलॉजी इज करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है जीवों के उत्पत्ति का आधुनिक विचारधारा प्रस्तुत की थी। जीवों की जो उत्पत्ति की आधुनिक विचारधारा है वो किसने जो है दी थी? तो ये दी थी ओपेरिन ने। किसने? ओपेरिन के द्वारा। ओके, कालबैसाखी कहाँ मनाई जाती है? कमेंट करेंगे कालबैसाखी जो है किस जगह पर, किस राज्य में मनाई जाती है? तो ये कालबैसाखी मनाई जाती है, ध्यान रखें, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में। ओके, कालबैसाखी का संबंध भारत के किस राज्य से है? तो अभी भी मैंने बताया था। ओके, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा, ऑप्शन आएगा यहाँ पर बी। ओके, भारत में कालबैसाखी घटित होने का समय क्या है? यानी कालबैसाखी मनाने का समय क्या है? कमेंट करेंगे, आंसर बताएंगे क्या होने वाला है। तो इसका जो आंसर होगा वो है मार्च, ओके, और आपका अप्रैल। ओके, अगला क्वेश्चन है कोल इंडिया लिमिटेड की स्थापना कब की गई थी? ओके, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है।
आंसर आएगा सी, नवंबर 1975 को। ओके, अगला क्वेश्चन है, कोल लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जल्दी से आंसर देंगे। तो इसका हेडक्वार्टर होगा कोलकाता में। ओके, चलें अगला क्वेश्चन है स्क्रीन पर, 1939 में फॉरवर्ड ब्लॉक पार्टी का गठन कहाँ किया गया? कमेंट करेंगे, फॉरवर्ड ब्लॉक पार्टी का गठन कहाँ किया गया? तो यह किया गया पश्चिम बंगाल में। ओके, अगला है, आत्मसम्मान आंदोलन किसने शुरू किया? आत्मसम्मान आंदोलन जो है किसने शुरू किया? आंसर कमेंट करेंगे, जल्दी से उत्तर दीजिए, कमेंट करेंगे तो आंसर आएगा ओके रामास्वामी के द्वारा। किसके द्वारा? रामास्वामी के द्वारा। Option B is correct answer. किस पंचायती राज संबंधी समिति ने द्विस्तरीय ढांचे की सिफारिश की थी? ओके, कमेंट करेंगे, very very important question screen पर। तो द्विस्तरीय ढांचे की जो सिफारिश की थी वो की जी वी के राव समिति के द्वारा। ओके, अगला है, दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना क्या है? Very very important question screen पर 2021 में आ चुका है सीडीएस के एग्जाम में, तो आंसर कमेंट करेंगे। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो आएगा डी। ओके, यह है सरकारी एजेंसी, ओके एजेंसियों द्वारा दिए जाने वाले कौशल प्रशिक्षण का पूर्ण रूप से निर्भर करती है। तो यहाँ पर option D is correct answer. अगला क्वेश्चन है, मिशन इंद्रधनुष का उद्देश्य क्या है? ये भी सीडीएस 2021 में आया हुआ है। मिशन इंद्रधनुष का उद्देश्य क्या है? कमेंट करेंगे, एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा डी, शिशुओं का पूर्ण ओके प्रतिरक्षण is correct answer. Okay, Murti Devi साहित्य पुरस्कार किसने शुरू किया है? ओके, कमेंट करें, किसने शुरू किया है, किसने या फिर केंद्र सरकार ने किया है, विधान ओके भव, ओके भारतीय विधान समाज ओके भवन ने किया है, ज्ञानपीठ ट्रस्ट ने किया है, अकादमी ओके साहित्य अकादमी ने किया है, किसने किया है? तो यह किया है, ऑप्शन आएगा भारतीय ज्ञानपीठ ट्रस्ट के द्वारा इसे स्टार्ट किया गया। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश शासक शासन द्वारा भारत से धन निष्कासन के बारे में सर्वप्रथम किसने लिखा? कमेंट करेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्क्रीन पर। तो आंसर जो आने वाला है वो आएगा ऑप्शन सी, रामेश्वरम गुप्ता के द्वारा, रामेश ओके सॉरी रमेश चंद्र गुप्ता के द्वारा। ओके, अगला क्वेश्चन है, अंतरिम सरकार में मुस्लिम लीग के सदस्य शामिल थे। कमेंट करेंगे, अंतरिम सरकार जो थी उसमें हमारे ओके उसमें कितने मुस्लिम व्यक्ति यहाँ पर शामिल थे? तो आंसर आएगा ऑप्शन डी 9। ओके, अगला है, शारदा अधिनियम किससे संबंधित है? शारदा अधिनियम किससे संबंधित है? एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है शारदा नियम के बारे में, तो आंसर आएगा ऑप्शन बी, भारतीय विवाह व्यवस्था। ओके, अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा की स्थापना किसने कि, किसके द्वारा हुई, यानी कौन सा प्रस्ताव के द्वारा जो है संविधान सभा की स्थापना हुई? कमेंट करेंगे। तो यह जो कि जो जो प्रस्ताव था या योजना थी वो कैबिनेट मिशन योजना थी, याद रखेंगे।
अगला है भारतीय सेना का निर्माण कब हुआ? भारतीय सेना का निर्माण कब हुआ? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आएगा ही आएगा। जल्दी से आंसर कमेंट करेंगे क्या होने वाला है, तो आंसर जो आएगा हमारा ऑप्शन आएगा B, eight eighteen forty seven is correct answer. अगला है निम्नलिखित में से कौन सी नदी या नदियां भारत की पश्चिम की तरफ बहने वाली नदियां हैं? पश्चिम की तरफ बहने वाली नदियां आपको बतानी है, कमेंट करना है, जल्दी से आंसर देंगे, कमेंट करेंगे, आंसर दीजिए। चलिए पश्चिम की तरफ बहने वाली नदियां हैं, तो ऑप्शन आएगा सी, यानी कि केवल आपकी जो नर्मदा है, ओके, यहाँ से ऐसे करके बहती है। यहाँ पर ऑप्शन जो है महानदी आपको पता है, ओके, यहाँ से निकलती उड़ीसा से निकल जाती है, कृष्णा भी नीचे से निकल जाती है, ओके, कावेरी भी निकल जाती है भैया, और कृष्णा भी नीचे से निकल जाती है। तो आपकी सारी नदी जितनी भी हैं वो इधर जा रही है, ओके, पश्चिम की ओर, लेकिन ओके पश्चिम की तरफ बहने वाली, अच्छा ये पश्चिम की तरफ जा रही है, बाकी सारी पूर्व की ओर, ओके जा रही है। बाकी नर्मदा नदी जो कहाँ से निकली, मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलेगी, ध्यान रखेंगे, ओके। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा एक निश ओके पश्चिम की ओर बहने वाली नदियों का उनके नदी बेसिन के घटते आकार के आधार पर सही अनुक्रम है? तो चलिए यहाँ पर ऑप्शन आएगा पश्चिम की ओर कौन कौन सी बहती है, देखिए नर्मदा बहती है, ओके, ताप्ती बहती है, और माही नदी बहती है, और सावर ओके साबरमती नदी बहती है, ओके। अगला क्वेश्चन है नदियों की लंबाई के आरोही क्रम में गोदावरी, महानदी, नर्मदा तथा ताप्ती का सही अनुक्रम लगाना है, ओके, कैसे, अवरोही क्रम में, ओके। तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे तो ऑप्शन आएगा गोदावरी सबसे, ओके, इससे लंबी नदी है, चौदह सौ कुछ किलोमीटर की, चौदह सौ उनतीस किलोमीटर की आई थिंक, ओके। और यहाँ पर आएगा नर्मदा तेरह सौ बारह किलोमीटर की, फिर ताप्ती आएगा, फिर महानदी आएगा, ओके। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, भारतीय उपमहाद्वीप की तीन महत्वपूर्ण नदियाँ नदियों का स्रोत बृहतम के बृहत हिमालय में मानसरोवर झील के निकट निम्न में से कौन से कौन सी नदी है, कमेंट करेंगे, इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर जो नदी होंगी वह होंगी ऑप्शन सी ब्रह्मपुत्र नदी, यहाँ पर देखिए हिमालय नदी कहा जाता है, ब्रह्मपुत्र नदी, सिंधु नदी और सतलज नदी, ओके। अगला है निम्न में से कौन सरिता समूह मालवा पठार को विच्छेदित करता है, कमेंट करेंगे। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो आएगा सी चंबल, बेतवा, बीना और केन, ओके। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा जोड़ा सही, यानी कि कौन सा जोड़ा नदी, ओके, नदियों से मतलब बताना है कौन सी नदी जो है किस राज्य में बहती है। जल्दी से कमेंट करेंगे, very very important question screen पर आंसर देंगे, कमेंट करेंगे सही कौन सा है। तो यहाँ पर आंसर आएगा हमारा लूनी नदी राजस्थान में एक ऐसी नदी है जो कि पूरे राजस्थान के राजस्थान में बहते हुए बहते हुए राजस्थान से निकलती है और राजस्थान में ही समा जाती है, ओके। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में ये क्वेश्चन भी आता है, ऐसी नदी का नाम बताइए जो आ, मतलब किसी भी बॉर्डर को क्रॉस नहीं करती है और जिस स्टेट में बहती है उसी में ही जाकर जो है समाप्त हो जाती है, विलुप्त हो जाती है। तो लूनी नदी इज करेक्ट आंसर, ओके।
अगला है इंद्रवती की सहायक नदियां कहाँ है, कौन सी? इंद्रवती की सहायक नदियां कौन सी हैं? तो इंद्रवती की इंद्रवती की सहायक नदियां हैं का ओके कांगेर, मालेगर, कोटरी और ओके गुदरा। ओके अगला क्वेश्चन है मचकुंड एवं इंद्रवती नदियां निकलती हैं, यह नदियां कहाँ से निकलती हैं, कमेंट करना है। तो यह नदियां निकलती हैं महेंद्रगिरी से। कहाँ से निकलती हैं? महेंद्रगिरी से। ओके अगला है हगरी, ओके हगरी की सहायक नदी है, कमेंट करेंगे। हगरी की सहायक नदी जो है वो होगी तुंग, ओके तुंगभद्रा। ओके अगला है शिवनाथ नदी की सहायक नदी है, शिवनाथ नदी की सहायक नदी कौन सी है, आंसर कमेंट करेंगे। इसका जो आंसर आने वाला है वह आएगा हमारा बी, क्या आएगा? जमुनिया, क्या आएगा? जमुनिया। ओके अगला क्वेश्चन है सूची वन सूची टू आपको देखना है, आंसर कमेंट करना है, जल्दी से उत्तर दीजिएगा, कमेंट करेंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपको नदी और उसकी सहायक नदी जो है वो मैच करनी है, कमेंट करेंगे क्या होने वाला है। तो यहाँ पर हमारा आंसर आएगा ऑप्शन डी। ओके तो यहाँ पर यानी गंगा की सहायक नदी सो, गंगा की सहायक नदी कौन सी है भैया? सोन नदी है, बिल्कुल सिंपल है। ओके अच्छा गोदावरी की सहायक नदी कौन सी है? मंजार, ओके मंजरा है। कृष्णा की सहायक नदी आपकी भीमा है। ओके यमुना की जो है क्या है? केन है। ओके बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है ये, इसमें भी जो है आपको नदियाँ मैच करनी है। ओके चम ओके नदियाँ उसकी सहायक नदियाँ जो है मैच करनी है। यहाँ पर देखेंगे ऑप्शन जो आएगा वो बी आएगा। पहली नदी यानी कृष्णा नदी जो है भीमा, उसकी कृष्णा ओके जो होगी ट्रिब्यूटरी होगी। ओके हम बात करें ब्रह्मपुत्र की तीस्ता होगी। ओके अगर हम बात करें इसकी गोदावरी की, तो गोदावरी की चम ओके गोदावरी की जो सहायक नदी होने वाली है वो होगी इंद्रवती और यमुना की चंबल इस करेक्ट आंसर। ओके अगला क्वेश्चन, एशिया की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? एशिया की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? जल्दी से आंसर कमेंट करेंगे। तो एशिया की सबसे बड़ी नदी है यांगशी नदी। क्या होगी? यांगशी नदी या यांगजी नदी। ओके अगला क्वेश्चन है, लंबाई की दृष्टि में चीन की सबसे बड़ी या सबसे सॉरी सबसे लंबी नदी कौन सी? बड़ी नहीं, सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो सबसे लंबी नदी होगी, ऑप्शन आएगा ए यांगशी नदी। ओके अगला क्वेश्चन है, येलो नदी निम्न में से किस देश से गुजरती है? कमेंट करेंगे, आंसर देंगे। येलो नदी जो होगी वह चाइना से गुजरती है। ओके निम्नलिखित में से चीन की वह नदी कौन सी है जिसे पीले पीली नदी येलो रिवर कहा जाता है? इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार आया है। तो पीली नदी येलो नदी हांग ओके वांग हंग वांग हो वांग हो इस प्रकार का नाम भैया। ओके अगला है हुआंगहो नदी गिरती है, कहाँ पर गिरती है? कमेंट करेंगे। तो यह गिरती है ओके चिली की खाड़ी में। कहाँ पर? चिली की खाड़ी में। ओके अगला है निम्नलिखित नगरों में से किस एक में हुयांगपू नदी बहती है? कमेंट करेंगे। हुयांगपू नदी जो है बहती है आपकी शंघाई में। ओके अगला है एशिया की निम्न एशिया की निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण को प्रवाहित होती है, दक्षिण की ओर बहती है, एशिया की नदी में से बताना है। तो एशिया की नदी यहाँ पर ऑप्शन आएगा सालवीन, ओके सालवीन। ओके अगला क्वेश्चन, एशिया की विशाल नदी के मेकोंग, मेकोंग जो है निम्नलिखित देशों में किस में नहीं बहती है, कमेंट करेंगे तो आंसर आएगा ऑप्शन वन में, ओके मलेशिया। अगला है निम्नलिखित में से कौन सी विश्व की सबसे लंबी नदी है, very very important question screen पर, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है, ऑप्शन आएगा सी नील नदी इज करेक्ट आंसर। ओके नील नदी किस झील से निकलती है, कमेंट करेंगे नील नदी जो है किस झील से निकलती है, तो नील नदी जो निकलती है वह निकलती है विक्टोरिया झील से। ओके नील नदी का स्रोत क्या है, कमेंट करेंगे, very very important question screen पर। यहाँ पर स्रोत जो आएगा वो आएगा लेक विक्टोरिया। ओके अगला है निम्नलिखित में से कौन सा देश नील नदी द्वारा अपवाहित नहीं होता, यानी कि नील नदी के द्वारा, नील नदी के आसपास नहीं है, तो आंसर आएगा ऑप्शन बी चाड। ओके बाकी इंडोनेशिया, सूडान और युगांडा इस कोई नदी जो, जो आपकी नील नदी यहाँ से होकर निकलती है। अगला क्वेश्चन नदी, ओके निम्नलिखित नदियों में से कौन सी एक अग्रबत्ती डेल्टा बनाती है, अग्रबत्ती जो है डेल्टा बनाती है, तो यहाँ पर आएगा ऑप्शन सी नील नदी। ओके अगला है आसवान बांध किस नदी पर बनाया गया है, आसवान बांध किस नदी पर बनाया गया है, तो यह बनाया गया है आपके ओके होंगो नदी क्या है, ओके चाइना में। अगला है नील नदी यानी कि ब्लू ब्लू जो नदी होती है नील, ओके नीली ओके नीली नदी, ओके निम्न में से किस झील से निकलती है, तो अभी भी हम बात करा था, ओके तो ये जो है नीली नदी जो निकलेगी वो ताना झील से निकलेगी। ओके लेना नदी किस देश से होकर बहती है, तो लेना नदी जो बहती है वह रूस से होकर बहती है। सारी इंपॉर्टेंट नदियां हैं, ध्यान रखेंगे। दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, तो दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी नदी है अमे-, अमेजन। क्या है, Amazon. Very very important question screen पर। ओके अपवाह क्षेत्र की दृष्टि में जो विश्व की सबसे लंबी नदी है वह कौन सी है, तो सबसे लंबी नदी भैया अमेजन है, अगर देखा जाए क्षेत्रफल की दृष्टि में। ओके अपवाह क्षेत्र के, अपवाह क्षेत्र मतलब बहुत सारी नदियां जो हैं एक नदी में आकर मिले। अपवाह क्षेत्र का मतलब है जैसे कि मान लीजिए जो नदी बह रही है आपकी कौन सी अमेजन नदी यहाँ से आकर जा रही है, यहाँ से आकर आ रही है, यहाँ से आकर आ रही है, तो बहुत सारी नदी यहाँ पर आ रही हैं। तो ये अपवाह क्षेत्र जो है जिसका अपवाह क्षेत्र सबसे ज़्यादा है वो कौन सी नदी है, पूरा अपवाह क्षेत्र है जो मैंने गोल घेरा बना दिया है, तो सबसे ज़्यादा अपवाह क्षेत्र किसका है, अमेजन का है, याद रखेंगे। और सबसे लंबी नदी कौन सी है, नील नदी है। ओके अगला है निम्नलिखित में से किस देश में से अमेजन नदी नहीं, ओके अमेजन नदी जो है बहती है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आएगा answer Brazil is correct answer. Okay लंबाई के घटते क्रम में तीन सबसे लंबी नदियां कौन सी हैं, ओके घटते क्रम में। ओके आंसर आएगा भैया ऑप्शन सी, पहले अमेजन आएगा क्षेत्रफल की दृष्टि में, फिर नील आएगा, फिर मिसौरी आएगा, मिसौरी या फिर मिसिसिपी। ओके, अगला क्वेश्चन है यूरोप की सबसे लंबी नदी कौन सी? आंसर कमेंट करेंगे। यूरोप की सबसे लंबी नदी जो होगी वो बोल्गा होगी। क्या होगी भैया? बोल्गा होगी। ओके, बोल्गा नदी कहाँ गिरती है या फिर कहाँ पर जो है समाप्त हो जाती है? तो यह आंसर आएगा ऑप्शन वन, कैस्पियन सागर में। ओके, अगला है सर और आमू नदियाँ गिरती हैं, यह कहाँ पर गिरती हैं भैया? यह गिरती हैं ओके अरल सागर में। कहाँ पर? अरल सागर में। अगला क्वेश्चन है काला सागर में गिरने वाली नदी ओके है, नदी क्या है? नदी है भैया, कौन सी नदी है? कमेंट करेंगे। तो यह नदी है, आपका ऑप्शन आएगा सी, नीपर लिस्टर। ओके चले, ओके ये थे आज के टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए, क्योंकि आप भी मैं देखा कि जो क्वेश्चन आ रहे थे कल के वह थोड़े इंटरनेशनल जो है चीज़ों से ज़्यादा आ रहे थे। अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे लगे तो वीडियो लाइक करें। आपको इस वीडियो के बाद में ओके टेन या टेन थर्टी पर वीडियो जरूर मिलेगी, आपको इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब नहीं कर दीजिएगा। Thank you for watching this video. Best आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।